आज हम जो Rajasthan University द्वारा 2022 में URATPG entrance test chemistry का जो लगा था उसकी आज Answer key देख लेते हैं और लास्ट में डिस्कस करेंगे कि क्या cut off जाएगी, क्या हमारा सिलेक्शन Rajasthan University के अंतर्गत होगा या नहीं होगा। एक बात मैं पहले साथियों आपको बता देता हूँ कि CHEMISTRY की जो सीटें हैं वो 60 सीटें हैं और जो CHEMISTRY का पेपर दिया है कम लोगों ने, बॉटनी और जूलॉजी की अपेक्षा कम लोगों ने दिया है, तो आपकी इसकी क्या है जो cut off है वो थोड़ी हाई जाएगी। वैसे पेपर सिंपल आया था और मैं बाद में cut off के बारे में डिस्कस करूंगा कैटेगरी वाइज, और यहाँ हम पेपर के पहले Answer key करेंगे। तो शुरुआत करते हैं, पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। क्रिस्टल में शॉटकी दोष देखा जाता है जब, कब देखा जाता है? जो क्रिस्टल होता है उसमें शॉटकी दोष कब देखा जाता है? तो पहले का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ आपका समान संख्या के धनायन एवं ऋणायन क्रिस्टल जालक से अनुपस्थित होते हैं। जब समान संख्या के धनायन एवं ऋणायन क्रिस्टल जालक से अनुपस्थित होते हैं जब क्रिस्टल में शॉटकी दोष देखा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बी दो नंबर, निम्नलिखित में से किस युग्म में हाइड्रोजन बंध संभव नहीं है? ये आपको चार ऑप्शन दिए हैं, तो इनमें ये बताना है कि कौन से में हाइड्रोजन बंध संभव नहीं है, जो हाइड्रोजन बॉन्ड है वो संभव नहीं है, पॉसिबल नहीं है। तो सेकंड नंबर का राइट आंसर हो जाएगा आपका B option is the correct answer. N S three और सी एच फोर में हाइड्रोजन बॉन्ड संभव नहीं है, तो ये इसका राइट आंसर हो गया। जो भी विद्यार्थी करके आए होंगे उनका करेक्ट माना जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका थ्री नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन O2 के आणविक आरेख के संदर्भ में सही है? आणविक आरेख के संदर्भ में सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका थ्री नंबर का D option is the correct answer. O2 अनुचुंबकीय है, O2 अनुचुंबकीय होता है क्योंकि इसमें क्या है पाई बॉन्ड पाया जाता है, इसलिए ये अनुचुंबकीय है। एक मिनट, पाई, पाई बॉन्ड ही होगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित फास्फोरस हैलाइड के बंध कोणों का सही क्रम है। निम्नलिखित ये फास्फोरस के हैलाइड हैं, इनका सही बंध क्रम बताना है। तो फोर नंबर का राइट आंसर हो जाएगा आपका C option is the correct answer. P B R three, P C L three और P F three A is the correct answer है। इनके बंधों का सही क्रम है, घटते हुए क्रम में जो लगाए गए हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका फाइव नंबर, आतिशबाजी में उज्जवल क्रमशन प्रकाश निम्न में से किस धातु लवण की उपस्थिति से होता है? जो आतिशबाजी होती है, जैसे बम विस्फोट करते हैं अपन, तो उसमें जो उज्जवल क्रमशन प्रकाश निम्न में से किस धातु का होता है, किस कौन से धातु की उपस्थिति के कारण होता है? तो फाइव नंबर का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ आपका एस आर धातु। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका सिक्स नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा क्रम क्षार धातु आयनों के जलीय घोल की आयनिक गतिशीलता को प्रदर्शित करता है? क्षार धातुओं के जलीय घोल की आयनिक गतिशीलता को प्रदर्शित करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सिक्स नंबर का C option is the correct answer. L I plus, N A plus, K plus, R B plus, C option is the correct answer.
बढ़ते हुए क्रम में है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका सेवन नंबर, निम्नलिखित में से किस अकार्बनिक बेंजीन कहा जाता है? निम्नलिखित में ऑप्शन दिए गए हैं उनमें अकार्बनिक बेंजीन देखी जानी है, अकार्बनिक बेंजीन का नाम पूछा है। तो सेवन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन बोराजीन अकार्बनिक बेंजीन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका eight number, X E F four के आंशिक जल अपघटन द्वारा इनमें से क्या प्राप्त होता है? जो एक्स ई एफ फोर के आंशिक जल अपघटन करेंगे तो इनमें से क्या प्राप्त होगा? निम्नलिखित ऑप्शन दिए हैं। तो एट नंबर का राइट आंसर हो जाएगा आपका B option X E O F two, X E O F two प्राप्त होगा जल अपघटन करने पर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका नाइन नंबर, पृथ्वी के ऊपरी वायुमंडल में निम्नलिखित प्रतिक्रिया से रेडियोधर्मी 14 सेल्सियस नहीं 14 कार्बन उत्पन्न होता है एवं इनमें से क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका नाइन नंबर का बी ऑप्शन, यानी न्यूट्रॉन है एन की संख्या और पी प्रोटॉन है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका टेन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति 86 आर वी थर्टी सेवन की समपरासरी आइसोटोनिक है? आइसोटोनिक निम्नलिखित में से बताना है। तो टेन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, जो 87 एस आर थर्टी एट, ये राइट आंसर है इसका, C option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका इलेवन नंबर, एम एन की M N O four minus two में ऑक्सीकरण संख्या है, एम एन की जो मैंगनीज है उसकी ऑक्सीकरण संख्या पूछी है, तो एम एन की ऑक्सीकरण संख्या क्या होगी? तो इलेवन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन सिक्स, सिक्स होगी। एम एन की ऑक्सीकरण अवस्था क्या होगी? सिक्स होगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका ट्वेल्व नंबर, निम्न में से किस आयन का चुंबकीय आघूर्ण सबसे उच्चतम होता है? निम्न में से किस आयन का चुंबकीय आघूर्ण सबसे उच्चतम होता है? तो आयन पूछे तो किसका चुंबकीय आघूर्ण सबसे उच्चतम होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C option, A P three plus positive, A P three plus. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका थर्टीन नंबर, जटिल यौगिक K three A L C two O four का होल थ्राइस का आई यू पी एस सी नाम पूछा है, तो आई यू पी एस सी नाम बिल्कुल सिंपल है, तो थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा B option, potassium trioxalato aluminate third, ये इसका क्या हो गया, आई यू पी एस सी नाम हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका फोर्टीन नंबर, निम्न में से कौन सा प्रबल क्षेत्र लिगेंड नहीं है? निम्न में से कौन सा प्रबल क्षेत्र लिगेंड नहीं है? तो निम्न जो उदाहरण दिए हैं उनमें से प्रबल क्षेत्र लिगेंड जो नहीं है वो छांटना है। तो 14 का राइट आंसर हो जाएगा D option, O H minus प्रबल क्षेत्र लिगेंड नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा D option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 15 नंबर, निम्न एक्टिनाइड्स में से कौन से तत्व सबसे ज्यादा संख्या में ऑक्सीकरण अंक दर्शाते हैं? जो निम्न एक्टिनाइड दिए हैं उनमें सबसे ज्यादा ऑक्सीकरण संख्या कौन दर्शाते हैं, अंक कौन दर्शाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 15 का ए ऑप्शन, एन पी और पी यू, एन पी और पी यू ये क्या है, तत्व हैं, ये सबसे ज्यादा ऑक्सीकरण अंक दर्शाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 16 नंबर, लेंथेनाइड हाइड्रोक्साइड की क्षारीयता का सही क्रम है। लेंथेनाइड हाइड्रोक्साइड की क्षारीयता का सही क्रम पूछा है, तो 16 का राइट आंसर हो जाएगा आपका B option, B option is the correct answer.
L A O H three से lutetium O H three L U O H three घटती है, यानी यहाँ तक कि ये इनकी हाइड्रोक्साइड की क्षारीयता का क्रम घटता है। तो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका सेवनटीन नंबर, एक रेडॉक्स अभिक्रिया मानक इलेक्ट्रॉन विभव की किस मूल्य पर सहज होगी होती है? मतलब कंप्लीट जो रेडॉक्स अभिक्रिया है मानक इलेक्ट्रॉन विभव पूछा है, मतलब कितनी होगी उसकी राशि मूल्य पर सहज होगी। तो सेवनटीन का राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन ई जीरो, यानी मानक इलेक्ट्रॉन विभव ज़्यादा होगा जीरो से जब रेडॉक्स अभिक्रिया सहज रूप से होगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका एट्टी नंबर, मानक इलेक्ट्रॉन विभव को किस ताप पर मापा जाता है? मानक जो इलेक्ट्रॉन विभव है उसे किस ताप पर माना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन दो सौ अंठानवे केल्विन पर मापा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका nineteen number, N H three का संयुग्मी क्षारक है। एन एच थ्री का संयुग्मी क्षारक पूछा है तो नाइनटीन का राइट आंसर हो जाएगा D option N H two minus, N H two negative is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका ट्वेंटी नंबर, तरल अमोनिया में सोडियम धातु के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तरल अमोनिया में सोडियम धातु के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ट्वेंटी का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, वह एक ऑक्सीकारक है, ये गलत है और बाकी सब सही है, तो वह एक ऑक्सीकारक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका ट्वेंटी वन, स्वर्ण धातु ए यू के कौन से रासायनिक गुण को सबसे उसके खनन में उसके छोटे छोटे कणों को बड़ी मात्रा की रेत एवं ऑक्साइड से निकालने में काम लेते हैं? यानी स्वर्ण धातु के कौन से रासायनिक गुण को उसके खनन में उसके छोटे छोटे कणों की बड़ी मात्रा की रेत एवं ऑक्साइड में निकल निकालने में काम लेते हैं? तो 21 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, मृदु अम्ल, यानी सॉफ्ट सॉफ्ट एसिड को काम में लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 22, निम्नलिखित में से कौन सा गुण प्रबल अम्ल का नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा गुण प्रबल अम्ल का नहीं है? तो 22 का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, निम्न ऊर्जा L U M O, low energy L U M O, ये क्या है? प्रबल अम्ल का नहीं है, गुण नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 23, निम्न लिगेंडों के क्रिस्टल क्षेत्र विभाजन का सही क्रम पूछा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 23 का राइट आंसर हो जाएगा A option, N S three greater than C L minus greater than B R minus greater than one minus I minus, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 24, निम्नलिखित में से कौन सा विन्यास जोहन टेलर विकृति को दर्शाता है? जोहन टेलर जो विकृति है उसको दर्शाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 24 का राइट आंसर हो जाएगा D option is the correct answer, T six two G E one G, इसका राइट आंसर हो जाएगा D option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 25, निम्नलिखित में से कौन सी स्पीसीज काल अनाश्रित अनुचुंबकत्व दर्शाती है? काल अनाश्रित अनुचुंबकत्व दर्शाती है, तो 26 का राइट आंसर हो जाएगा A option M N O four negative, क्या है कि काल अनाश्रित अनुचुंबकत्व को दर्शाती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 26, डी डैश आयन के इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम में कितने बैंड होने अपेक्षित हैं? यानी 26 में पूछ रहा है डी डैश आयन के इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम में कितने बैंड होने अपेक्षित हैं? तो 26 का राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer, एक बैंड होना अपेक्षित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 27, सी एच थ्री का whole twice S N F two में एस एन की समन्वय संख्या है, एस एन की समन्वय संख्या पूछी है, तो 27 का राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer, 4 हो गई एस एन की समन्वय संख्या। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 28, निम्न में से वह धातु कार्बोनिल जो ई ए एन नियम की का पालन नहीं करता है, ई ए एन नियम का पालन कौन नहीं करता है? तो 28 का राइट आंसर हो जाएगा D option is the correct, M N C O का होल फाइव, एम एन सी ओ का होल फाइव। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 29, विटामिन बी बारे में कौन सा धातु पाया जाता है? विटामिन बी बारे में कौन सा धातु पाया जाता है? तो 29 का राइट आंसर हो जाएगा C option is the correct answer, C O vitamin cobalt vitamin B बारे में पाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 30 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक नियंत्रित हाइड्रोलिसिस के द्वारा बहुलीकरण कर रेखिक श्रृंखला सिलिकॉन्स का उत्पादन करता है? तो 30 का राइट आंसर हो जाएगा आपका A option is the correct answer, dimethyl silicon dichloride, ये इसका करेक्ट आंसर हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 31, निम्नलिखित में से कौन सबसे प्रबल लुईस अम्ल है? जो लुईस एसिड है वो पूछा है, तो निम्नलिखित में से कौन सा होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 31 का राइट आंसर हो जाएगा C option B B R three, ये क्या है कि प्रबल लुईस अम्ल है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 32, निम्न धातुओं में से कौन सा धातु प्रकाश विद्युत प्रभाव नहीं दिखाता है? निम्न धातुओं में से कौन सा धातु प्रकाश विद्युत प्रभाव नहीं दिखाता है? तो 32 का राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन आर बी, यानी रुबिडियम जो है वो क्या है, एक मिनट एक मिनट सॉरी सॉरी, जो रुबिडियम है वो धातु प्रकाश विद्युत प्रभाव नहीं दर्शाता है, प्रकाश विद्युत प्रभाव नहीं दर्शाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 33, निम्नलिखित यौगिक में से कौन सा यौगिक चक्रण संक्रमण दिखाता है? निम्नलिखित यौगिकों में से कौन सा यौगिक चक्रण संक्रमण दिखाता है? तो 33 का राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer, A P H two O का होल सिक्स थ्री पॉजिटिव, ये क्या है, चक्रण संक्रमण दिखाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 34, निम्नलिखित में से कौन सा इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन स्नेही नहीं है? इलेक्ट्रॉन स्नेही नहीं है वो पूछा है, तो 34 का राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer, C S three का whole four N positive, C S three का होल फोर एन पॉजिटिव। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 35, दी गई अभिक्रिया में, दी गई अभिक्रिया में बंध टूटने और बनने की क्रिया चक्रीय संक्रमण में समकालिक होती है। दिए गए विकल्पों में से यह अभिक्रिया किस क्रियाविधि से हो रही है? ये जो नीचे ट्रिपल बॉन्ड दिए हुए हैं ये अभिक्रिया, इससे क्या है कि अपना जो बेंजीन बन रही है तो ये किस क्रियाविधि से हो रही है, संपन्न किस क्रियाविधि से हो रही है, यहाँ आपको अभिकारक देखने पड़ेंगे। तो यहाँ रेड जो हॉट एपी है एंड सी यू ट्यूब में, मतलब नलिका में, रेड तप्त नलिका में एफ ई और सी यू है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा क्वेश्चन है, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, पेरिसाइक्लिक प्रतिक्रिया क्रियाविधि, यानी जो साइकिल बन रही है, जो रिंग बन रही है, तो पेरिसाइक्लिक हो गई ना क्रियाविधि। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका थर्टी सिक्स, निम्नलिखित यौगिकों में से किस यौगिक का आर विन्यास है? आर विन्यास पूछा है, तो थर्टी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ D option is the correct answer, इनका आर विन्यास है, D option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका थर्टी सेवन, दिए गए यौगिकों के कितने ज्यामितीय समावयव संभव हैं? दिए गए यौगिकों के कितने ज्यामितीय समावयव संभव हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो यौगिक दिया है C H three C H double bond C H single bond C H double bond C H bond C two H five question mark, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी सेवन का C option is the correct answer four. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका थर्टी एट, निम्नलिखित एल्केन्स के क्वथनांक का घटता क्रम है। निम्नलिखित एल्केन्स के क्वथनांक का घटता क्रम है, तो थर्टी एट का राइट आंसर हो जाएगा A option neopentane greater than isopentane greater than n pentane, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका थर्टी नाइन, साइक्लोपेंटेन का क्षारीय के एम एन ओ फोर के साथ अभिक्रिया होने पर क्या प्राप्त होता है? तो क्या प्राप्त होता है? तो थर्टी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, समपक्ष यानी cis one two cyclopentane di pent one two cyclopentane diol ये प्राप्त होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका फोर्टी नंबर, निम्न यौगिकों में से कौन सा यौगिक एरोमेटिक नहीं है? निम्न यौगिकों में से कौन सा यौगिक एरोमेटिक नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका फोर्टी वन, निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन प्रतिक्रिया नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन प्रतिक्रिया नहीं है? तो फोर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, एरिल हैलाइड की प्रबल क्षार के साथ अभिक्रिया, जो एरिल हैलाइड की प्रबल क्षार के साथ अभिक्रिया है जो इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन प्रतिक्रिया नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका फोर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया क्रियाविधि दो आणविक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया क्रियाविधि दो आणविक नहीं है? तो फोर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा एस एन वन, यानी D option is the correct answer. S N one अभिक्रिया दो आणविक नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका फोर्टी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा अभिकारक एस एन टू अभिक्रिया के लिए अति उत्कृष्ट, अति उत्कृष्ट है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C option is the correct answer, C H three C H two C L, इसका राइट आंसर हो गया सी ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका फोर्टी फोर, निम्नलिखित यौगिक में कौन कौन से यूवी संक्रमण संभव, संभावित है? ये आपको यौगिक दिया है, ये आपको यौगिक दिया है, तो यूवी रे संक्रमण संभावित हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी फोर का B option is the correct answer, B option is the correct answer. एक मिनट, एक मिनट, इसका राइट आंसर हो गया B option is the correct answer. एक मिनट, एक मिनट, B option is the correct answer. इसका जो राइट आंसर है बी ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है आपका 45, इन प्रकार्यात्मक समूहों की इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी में प्रतान यानी खिंचाव प्रवृत्तियों यानी स्ट्रेचिंग मोड को घटते क्रम में लगाएं, घटते क्रम में लगाना है। तो 45 का राइट आंसर हो जाएगा आपका A option, C carbon triple bond carbon greater than carbon double bond carbon greater than C carbon double single bond carbon. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 46, निम्नलिखित अभिक्रिया में प्रोक्त उत्पाद पी यानी प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट पूछा है, तो ये आपको अभिक्रिया दी हुई है, इसमें जो प्रोडक्ट पूछा है वो बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 46 का राइट आंसर हो जाएगा आपका B option is the correct answer. ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो प्रोडक्ट ये प्राप्त होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 47, निम्नलिखित में से कौन सा फिनॉल सबसे अधिक कम, सबसे अधिक अम्लीय है? जो कौन सा फिनॉल है जो सबसे अधिक अम्लीय है? तो 47 का राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। डी ऑप्शन कौन सा है? तो ये सबसे ज़्यादा अम्लीय है, ये सबसे ज़्यादा अम्लीय है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 48 नंबर, ऑक्सीरेन को निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? ऑक्सीरेन जो है उसे निम्नलिखित में से क्या कहेंगे? तो 48 का राइट आंसर हो जाएगा एपॉक्साइड कहेंगे। ऑक्सीरेन को निम्नलिखित में से एपॉक्साइड कहते हैं, ऑक्सीरेन को एपॉक्साइड भी कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 49, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए यानी मिलान कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही क्रम का उत्तर दीजिए। तो ये अभिक्रियाएं दी हैं जो क्या बनाने के काम आती हैं वो पूछा है। तो 49 का राइट आंसर हो जाएगा आपका B option, B option is the correct answer. 49 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? B option is the correct answer. यानी ए का मिलान जो रोजनमोंड अभिक्रिया है, रिएक्शन है, वो क्या है कि एल्डिहाइड बनाने की विधि है, और जो मिरविन फोंड्रॉफ वल्ले रिडक्शन है वो अपचयन है, वो क्या है कि एल्कोहल बनाने की विधि है, और वॉल्फ किशनर रिडक्शन है वो क्या है कि एल्केन बनाने की विधि है। जो नोवेल, नोवेल गन प्रतिक्रिया है वो क्या है अल्फा बीटा असंतृप्त अम्ल बनाने की विधि है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो बी ऑप्शन है इज द करेक्ट आंसर. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 50 नंबर, निम्नलिखित यौगिक का आईयूपीएसी नाम पूछा है। ये आपको यौगिक दिया हुआ है, इसका इन्होंने क्या है कि आईयूपीएसी नाम पूछा है, तो इसका आईयूपीएसी नाम आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो 50 का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ आपका C option is the right answer, आपका C option is the right answer. Two two dimethyl one propanol यानी two two dimethyl one propanol यानी डाई तो मेथिल हो गए टू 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 कार्बन पर, और वन प्रोपेनॉल प्रोपेनल, प्रोपेनल हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका फिफ्टी, फिफ्टी वन, निम्नलिखित अभिक्रिया में प्रमुख उत्पाद होगा। जो निम्नलिखित आपको अभिक्रिया दी हुई है उसमें प्रमुख उत्पाद पूछा है, जो प्रोडक्ट है वो पूछा है, तो इसमें अभिकारक जो रिएजेंट हैं वो दिए हुए हैं, रिएजेंट दिया हुआ है और कैटालिस्ट भी दिया हुआ है। तो इसमें क्या है कि आपको अभिक्रिया करनी है, उसके बाद आपको जो प्रोडक्ट प्राप्त होता है वो बताना है। तो फोर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ R C H two C H two R C H two C H two R, ये इसका राइट आंसर हो गया, ये option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फिफ्टी टू, लैक्टम को इनमें से क्या कहते हैं? लैक्टम को इनमें से क्या कहते हैं? तो 52 का राइट आंसर हो जाएगा चक्रीय एमाइड लैक्टम को कहते हैं, तो इसका राइट आंसर हो गया A option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 53, एलिफेटिक एमीन एवं एल्डिहाइड की संघनन प्रतिक्रिया निम्न में से कौन सा यौगिक देती है? एलिफेटिक एमीन एवं एल्डिहाइड की संघनन प्रतिक्रिया निम्न में से कौन सा यौगिक देती है? तो 53 का राइट आंसर हो जाएगा सिप बेस, यानी सिप बेस जो अभिकर्मक है उससे एल्डिहाइड की संघनन प्रतिक्रिया संभव होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 54, निम्नलिखित अभिक्रिया का नाम बताइए। ये जो आपके सामने जो रिएक्शन दी है इस अभिक्रिया का नाम उन्होंने पूछा है, तो आपको बताना है कि कौन सी अभिक्रिया है निम्नलिखित ऑप्शन में से। तो 54 का राइट आंसर हो गया बी ऑप्शन, कैनिजारो अभिक्रिया रिडक्शन जो है ये कैनिजारो रिडक्शन है, तो इसलिए इसका नाम कैनिजारो रिडक्शन अभिक्रिया हो गई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 55, cis one two di methyl cyclopropane के एच एन एम आर स्पेक्ट्रम में निम्नलिखित में से कितने सिग्नल प्राप्त होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 55 का राइट आंसर हो जाएगा C option is the correct answer, यानी 4। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 56, quinol, quinonol, quinoline, quinoline potassium hydroxide यानी के ओ एच के साथ 220 डिग्री सेल्सियस पर अभिक्रिया करके निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक देता है? तो 56 का राइट आंसर हो जाएगा आपका ए ऑप्शन, टू हाइड्रो क्विसिक्विनोलिन, क्विसिक्विनोलिन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 57, दिए गए विकल्पों में से कौन सा अभिकर्मक एक्स इस अभिक्रिया को गठित करेगा? यानी जो आपको ये रिएक्शन दी गई है तो इसमें जो कैटालिस्ट है वो पूछा है कि एक्स जो है उसका नाम बताइए, तो उसका नाम पूछा है ये एक्स है, तो उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका 57 का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका D option is the correct answer. C H through C H three C O का whole twice O O two B F three comma zero degree Celsius, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 58 नंबर, निम्नलिखित यौगिकों में से अल्फा हाइड्रोजन सबसे ज़्यादा अम्लीय है। तो ऐसे कौन सा यौगिक है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन सबसे ज़्यादा अम्लीय है? तो 58 का राइट आंसर हो जाएगा C option is the correct answer. H three C O ये क्या है, बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, फिर डबल बॉन्ड ओ है, फिर सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं और डबल बॉन्ड ओ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 59, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म आपस में प्रतिबिंब रूप एंड एक मिनट एक मिनट एंटीओमार है, एंटीओमर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 59 का राइट आंसर हो जाएगा B option is the correct answer, D glucose एवं एल ग्लूकोज इसका राइट आंसर हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 60 नंबर, अपचायक शर्कराओं में वह कार्यात्मक समूह जो टोलिन अभिक्रमक के साथ अभिक्रिया करता है। अपचायक शर्कराओं में वह कार्यात्मक समूह जो टोलिन अभिक्रमक के साथ अभिक्रिया करता है, तो 60 का राइट आंसर हो जाएगा वो A option is the correct answer, A option is the correct answer. पहले फर्स्ट एल्डिहाइड, फिर सेकंड अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन, फिर थर्ड हेमी एसिटिल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 61, निम्नलिखित में से कौन सा अनावश्यक अमीनो अम्ल है? तो 61 का राइट आंसर हो जाएगा एलानिन, जो अमीनो अम्ल है वो अनावश्यक अमीनो अम्ल है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 62, थाइलस सोडियम धातु के साथ अभिक्रिया करके निम्न में से कौन सी गैस बनाते हैं? जो थाइलस होते हैं, थैलस, वो सोडियम धातु के साथ अभिक्रिया करके कौन सी गैस बनाते हैं? तो 62 का राइट आंसर हो गया hydrogen gas, H two gas बनाते हैं। A option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 63, निम्नलिखित यौगिकों को उनकी अम्लीयता के घटते क्रम में लगाएं। ये आपको यौगिक दिए गए हैं तो इनकी अम्लीयता के घटते क्रम में लगाना है। तो 63 का राइट आंसर हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, पहले 2 नंबर, फिर फर्स्ट नंबर, फिर थर्ड नंबर, इनको क्या है घटते क्रम में लगाना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 64 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा बैंड रंजक है जिसे प्राय जीन्स की रंगाई में काम में लिया जाता है? जो जीन्स होते हैं उनकी रंगाई में काम में लिया जाता है। तो 64 का राइट आंसर हो जाएगा नील, इंडिगो, इंडिगो रंजक जिसको हम क्या है वेंट रंजक है, जिसे प्राय जीन्स की रंगाई में काम में लिया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 65 नंबर, दिए गए यौगिक के कौन से proton first N H N M R spectrum में सबसे निम्न क्षेत्र में अवशोषण दर्शाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 65 का राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी ओ एच इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 66, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक के एम एन फोर के साथ ऑक्सीकरण करके बेंजोइक अम्ल देता है? ऑक्सीकरण करके बेंजोइक अम्ल देता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 66 का राइट आंसर हो जाएगा आपका C option, C option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 67, निम्नलिखित में से मोनोबेसिक एसिड कौन सा है? निम्नलिखित में से मोनोबेसिक बेसिक एसिड कौन सा है? तो 67 का राइट आंसर हो जाएगा D option, H three P O two, H three P O two is the correct answer, D option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 68, आकाश का नीला रंग निम्न में से किस परिघटना के कारण होता है? आकाश का जो नीला रंग है वो निम्न में से किस परिघटना के कारण होता है? तो 68 का राइट आंसर हो जाएगा प्रकीर्णन के कारण आकाश का जो रंग है वो हमें ब्लू रंग दिखाई देता है, ब्लू कलर होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 69, एक्स का मान ज्ञात कीजिए। ये आपको लॉग दिया हुआ है, मैथ वालों को अच्छी तरह आता होगा, ये आपको लॉग दिया हुआ है। तो इसका इसमें हमारे को क्या है कि एक्स का नाम ज्ञात करना है, एक्स का मान ज्ञात करना है। तो 69 का राइट आंसर हो जाएगा फोर बाई थ्री, फोर बाई थ्री यहाँ एक्स का मान हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सेवेंटी नंबर, सूत्रिल यानी नेमेटिक एक तरह का द्रव क्रिस्टल है जिसे उसकी एक विशेषता के द्वारा पहचाना जाता है। तो सेवेंटी का राइट आंसर हो गया A option is the correct answer, A option क्रमीकरण I ring, I ring, ordering. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है seventy one, H two N two O two एवं एच बी आर गैसों का एस टी पी मानक ताप एवं दबाव पर वर्ग माध्य मूल वेग को सही क्रम में लगाएं। वर्ग माध्य मूल वेग को सही क्रम में लगाएं। तो सेवेंटी वन का राइट आंसर हो गया B option is the correct answer. Seventy one का राइट आंसर हो जाएगा H two greater than N two greater than O two greater than H B R, इसका राइट आंसर बी ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सेवेंटी टू नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आदर्श गैस समीकरण को दर्शाता है? यानी आदर्श गैस समीकरण का इन्होंने क्या है इक्वेशन पूछी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवेंटी टू का राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, पीवी बराबर एन आर टी। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन आया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका सेवेंटी थ्री नंबर, निम्नलिखित में से सबसे असममित क्रिस्टल समूह कौन सा है? बिल्कुल ट्वेल्थ के ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, बिल्कुल सिंपल, और ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक फिजिकल तीनों से आए हैं। तो सेवेंटी थ्री का राइट आंसर हो गया सी ऑप्शन, त्रिंताज is the correct answer. बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी था ये ट्वेल्थ क्लास के अंदर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सेवेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सी किरणें पाउडर विधि द्वारा क्रिस्टल संरचना निर्धारण में उपयोग की जाती हैं? पाउडर विधि द्वारा क्रिस्टल संरचना निर्धारण में उपयोग की जाती हैं। तो सेवेंटी फोर का राइट आंसर हो गया डी ऑप्शन, एक वर्णी, एक वर्णी एक्सरे किरणें जो क्या है पाउडर किरणें पाउडर विधि द्वारा क्रिस्टल संरचना निर्धारण में यूज की जाती हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सेवेंटी फाइव, परिक्षेपित प्रावस्था, परिक्षेपित प्रावस्था द्वारा प्रकाश प्रकीर्णन को निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? परिक्षेपित प्रावस्था द्वारा जो प्रकाश प्रकीर्णन है उसे क्या कहते हैं? तो 75 का राइट आंसर हो गया टिंडल प्रभाव, B option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 76, एक जलरागी यानी जल स्नेही कोलॉइड, कोलॉइड की सुरक्षा शक्ति उसके गोल्ड नंबर के बढ़ने या घटने के साथ बढ़ती है। तो इसका राइट आंसर बताना है आपको क्या होता है। तो 76 का राइट आंसर हो गया ए ऑप्शन, घटती, घटने के साथ बढ़ती है, गोल्ड नंबर के घटने के साथ बढ़ती है जो सुरक्षात्मक शक्ति होती है कोलॉइड की। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 77, निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया शून्य कोटि अभिक्रिया नहीं है? शून्य कोटि अभिक्रिया नहीं है ये पूछा है, और बाकी तो शून्य कोटि की है ही। तो 77 का राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, गन्ना चीनी यानी कैन शुगर का खनिज अम्ल की उपस्थिति में, कैन शुगर का खनिज अम्ल की उपस्थिति में व्युत्क्रम, इसका राइट आंसर हो गया डी ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 78, संघट्य सिद्धांत इनमें से किस पर लागू होता है? संघट्य जो सिद्धांत है इनमें से किस पर लागू होता है? जो टक्कर सिद्धांत है, तो 78 का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, दो अणुक अभिक्रिया पर जो टक्कर सिद्धांत लागू होता है, बायोमोलिकुलर रिएक्शन के ऊपर क्या है कि लागू होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 79, प्रथम कोटि अभिक्रिया की अर्ध आयु काल तापमान के साथ कैसे बदलता है? तो तापमान के साथ कैसे बदलता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 79 का राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, इन डिक्रीज यानी घटता है, तापमान के साथ क्या है कि घटता है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका सेवेंटी एट, नहीं नहीं एटी नंबर, एटी नंबर। एक ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया में, ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया में पूर्ण ऊष्मा में बदलाव निम्नलिखित में से कौन सा होता है? पूर्ण ऊष्मा में बदलाव निम्नलिखित में से कौन सा होता है? तो एटी का राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन नेगेटिव। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका एटी वन, जूल थॉम्सन विस्तार इनमें से क्या है? जो जूल थॉम्सन विस्तार है निम्नलिखित में से क्या है? तो एटी वन का राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन सम एंथैल्पी, सम एंथैल्पी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 82, एक तरल के एक ठोस में क्रिस्टलीकृत होने पर उसकी एंट्रोपी में क्या बदलाव आता है? उसकी एंट्रोपी में क्या बदलाव आता है? तो 82 का राइट आंसर हो जाएगा B option is the correct answer, घटती है एंट्रोपी, क्या है? घटती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 83, गिब्स हेल्महोल्ट्ज समीकरण निम्नलिखित में से किस पर लागू होती है? जो इसका 83 का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, बंद निकाय में होने वाली सभी रासायनिक एवं भौतिक प्रक्रियाओं पर लागू होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 84, निम्नलिखित में से कौन सा कथन दो घटक यौगिक ए और यौगिक बी के प्रावस्था आरेख में गलन क्रांतिक बिंदु के लिए सही है? गलन क्रांतिक बिंदु के लिए सही है। तो एटी, 84 का राइट आंसर हो जाएगा आपका B option is the correct answer. मिश्रण का गलनांक दोनों घटकों के अपने अपने गलनांक से कम है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 85, एक घटक प्रणाली में चार प्रावस्थाएं हैं, क्या चारों प्रावस्थाओं का संतुलन में सह अस्तित्व संभव है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 85 का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, नहीं है, जो संत अस्तित्व है वो संभव नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 86, कांच के इलेक्ट्रोड का सही सेल संकेतन है। कांच के इलेक्ट्रोड का सही सेल संकेतन है। तो 86 का राइट आंसर हो गया A option, P T H C L zero point one N but N ratio glance. इसका राइट आंसर हो गया A option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 87, विशिष्ट ऊष्मा वह ऊष्मा है जो इकाई द्रव्यमान में एक सेल्सियस, वन डिग्री सेल्सियस और वन डिग्री केल्विन ताप बढ़ाने के लिए दी जाती है। उक्त कथन सही है या गलत है ये बताना है। तो 87 का राइट आंसर हो गया वो है ए ऑप्शन सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 88, एकल इलेक्ट्रोड विभव के लिए नेर्न्स्ट समीकरण निम्नलिखित में से कौन सा है? एकल इलेक्ट्रोड समी विभव के लिए नेर्न्स्ट, नेर्न्स्ट समीकरण वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, फाइनल से आया हुआ है फिजिकल केमिस्ट्री से। तो 88 का राइट आंसर हो जाएगा E, D option is the correct answer. D option यानी E equals to E naught minus कोष्टक आर टी रेश अपॉन एन एफ कोष्टक बंद एल एन थीटा। इसका राइट आंसर हो गया log theta. D option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 89, कॉम्पटन शिफ्ट इनमें से किस पर आधारित है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आया हुआ है और इंपॉर्टेंट था, फाइनल में भी पूछा गया था। तो 89 का राइट आंसर हो गया सी ऑप्शन, प्रकीर्णन कोण, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 90 नंबर, स्क्रोडिंगर तरंग, तरंग समीकरण का सही व्यंजक है। बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिजिकल से आया हुआ है। जो श्रोडिंगर समीकरण है उसको पूछा है, तो 90 का राइट आंसर हो जाएगा C option is the correct answer, C option is the correct answer, यानी delta square psi plus eight pi square M upon H square E minus B psi बराबर इक्वल्स टू जीरो, ये इसका राइट आंसर हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 91, विभिन्न प्रकार की आणविक ऊर्जाओं को उनके घटते हुए क्रम में लगाएं। विभिन्न प्रकार की आणविक ऊर्जाओं को उनके घटते हुए क्रम में लगाएं, तो ये ऊर्जाएं दी हुई हैं तो इनको घटते हुए क्रम में लगाना है। तो 89 का राइट आंसर हो जाएगा आपका, नहीं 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 91 का राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer. E electrode greater than greater than E B I B greater than greater than E R O T greater than greater than E trans. तो ये क्या है कि इनको क्या है घटते क्रम में लगाना है ऊर्जाओं के, आणविक ऊर्जाओं के। तो इसका राइट आंसर हो गया A option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 92, एक सरल आवर्ती दोलक में कंपन परिवर्तन के लिए कौन सा वर्ण नियम लगता है? कौन सा वर्ण नियम लगता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 92 का राइट आंसर हो जाएगा आपका A option is the correct answer, del B बराबर plus minus one del J equals to plus minus one, A option is the correct answer. इसके बाद आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की शुरुआत। 93 नंबर, दो ध्रुव आघूर्ण, दो ध्रुव आघूर्ण 93 है ना, सी ऑप्शन है इसका राइट आंसर। दो गुण आघूर्ण एक सदिश राशि है जिसका परिमाण होता है एवं दिशाहीन होती है। आपको पता है कि सदिश राशि में दिशाहीन होती है, तो इसका राइट आंसर हो गया B option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका ninety, ninety four, ninety three में C C C C C C sorry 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 क्षमा चाहूंगा, सी ऑप्शन है इसमें सदिश राशि है, परिणाम और दिशा होती है, क्योंकि सदिश की दिशा होती है तो इसमें सी हो गया। सॉरी सॉरी बहुत बहुत सॉरी, आपसे हाथ जोड़ के सॉरी मांग रहा हूँ, गलती हो गई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 94, निम्नलिखित में से अणुसंख्य गुणधर्म कौन सा है? अणुसंख्य गुणधर्म है वो कौन सा है? तो 94 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, यानी डेल टी एफ, अणुसंख्य गुणधर्म है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 95, अगर दिए गए दो बिलियनों का परासरण दबाव, जो दाब है, प्रेशर है, दबाव नहीं होगा दाब, दाब समान है, तो यहाँ दो बिलियन निम्नलिखित में से क्या कहलाए जाएंगे? तो 95 का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, यानी आइसोटोनिक कहलाएंगे, समपरासरी कहलाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 96, बंध एवं अणुध्रुवीयता इनमें से किस तरह के आवेश वितरण की वजह से होती है? बंध एवं अणुध्रुवीयता इनमें से किस तरह के आवेश वितरण की वजह से होती है? तो 96 का राइट आंसर हो गया डी ऑप्शन, असमान।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 97 बिलियन जिसमें 10.0 gram C A C L two calcium chloride 200 milligram millilitre विलयन के आयतन में घुला हो, उसकी मोलरता निम्नलिखित में से कितनी होगी? तो मोलरता आप ज्ञात करेंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका 0.45 मिली मोलरता। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 98 प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया photochemical reaction H two plus C L two H nu two H C L की क्वांटम लब्धि निम्न में से क्या होगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 98 का D option is the correct answer, ten की पावर सिक्स, टेन की पावर सिक्स, तो D option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 99, निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्बन है? निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्बन है? तो 99 का राइट आंसर हो जाएगा C option, R two C, R two C यहाँ एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म भी दिया है, तो आर डी सी एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म फ्री रेडिकल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है लास्ट एंड फाइनल, और इससे पहले मैं आपको cut off के बारे में बताऊं या बाद में बताऊं, चलो इस क्वेश्चन को कर देते हैं उसके बाद में बताता हूं। दिए गए विकल्पों में से सबसे उच्चतम ऊर्जा वाला संक्रमण कौन सा है? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन आया है, तो टेन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer. इसके बाद thank you so much watching this video. और अब आपको जो आंसर की तो सॉल्यूशन मैंने बता दी, आंसर की बता दी पेपर की, मैं ये बताता हूँ कि कितनी परसेंटेज जा सकती है, तो ये बताना है, तो एक मिनट वेट करेंगे। देखिए जो केमिस्ट्री का पेपर है बिल्कुल सिंपल आया था, और इसमें आपके cut off के चांसेस बनते हैं। अगर आपकी जो कैटेगरी है ना, अगर आपकी कैटेगरी एसटी से बिलोंग करते हो, एक सेकेंड थोड़ा इश्यू है, अगर आप एसटी से बिलोंग करते हो, एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, एक मिनट पेन क्यों नहीं चल रहा, एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो एसटी में आपको, एसटी कैटेगरी के अंतर्गत आपको 56 से 56 नंबर से 60 नंबर तक तो होने चाहिए, यानी 50 भी चलेगा, यानी 50 नंबर जिसके आ रहे होंगे उसका भी हो सकता है एसटी कैटेगरी में। इसके बाद ओबीसी की बात कर लें, ओबीसी की बात करते हैं तो इनके मार्क्स वो क्या है कि 60 से 60 से 65 तक होने चाहिए, यानी ओबीसी कैटेगरी की बात कर ली तो 60 से 65। इसके बाद बात करते हैं अपन, इसके बाद बात करते हैं OBC SC, SC category, SC category में, एससी कैटेगरी में आपके होने चाहिए 65 से 65 से 70 के बीच। और जो एक मिनट क्षमा चाहता हूँ, फिर से बताता हूँ क्योंकि मेरे से गलती हो गई। देखो एसटी कैटेगरी के अंतर्गत एसटी कैटेगरी हो तो एसटी कैटेगरी के लिए तो आपको 50 से 56 के बीच मार्क्स चाहिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो आती है एससी कैटेगरी, उसमें आपको 56 से 60 के बीच अंक चाहिए। और इसके बाद आती है आपको आपकी कैटेगरी ओबीसी, ओबीसी में आपको चाहिए, ओबीसी में कितने चाहिए आपको 60 से लेके 65 तक के नंबर होने चाहिए आपको। और इसके बाद नेक्स्ट कैटेगरी आती है जनरल, तो जनरल में आपके 70 के एबव नंबर होने चाहिए। 70 के एबव मतलब आपके आंसर सही होने चाहिए, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ। तो ये आपकी कट ऑफ जाने के चांसेस लग रहे हैं और आपकी कट ऑफ जल्द ही सेवन मतलब जो इलेक्शन का टाइम है उससे पहले आपकी फर्स्ट लिस्ट निकल जाएगी। आपको डेट बता दूं, 17 अगस्त से पहले पहले आपकी रिजल्ट निकल जाएगा। तो thank you so much watching this video. और भी कोई कंफ्यूजन होता है तो साइड में मेरे व्हाट्सअप नंबर लिखे हुए हैं, वहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इस पेपर की पीडीएफ चाहिए तो वहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और भी कोई समस्या है तो कमेंट में जरूर कुछ लिखें, मेरे को क्या अच्छा करना है, क्या बुरा करना है, क्या खराबी है, वो मुझे जरूर बताएं। Thank you so much watching this video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।